दोस्तों, क्या हाल है? मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। तो आज का जो टॉपिक है वो है हमारा बैटरी के ऊपर, डिस्प्ले के ऊपर। जो आपका डिवाइस है उसके डिस्प्ले की कुछ ऐसी सेटिंग्स हैं जिनको करने के बाद जो है आपके डिवाइस की बैटरी बहुत ज़्यादा चलेगी, बहुत ज़्यादा, समझ गए ना, बहुत ज़्यादा चलेगी। और ये सेटिंग जो है वो सीक्रेट है, जो कि आपने जाननी है, आपको पता चल जाएगा जब आप मेरा वीडियो यहाँ पे देखेंगे। तो वीडियो पूरा ध्यान से देखना। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए आज का वीडियो यहाँ पे शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपके पास कोई भी डिवाइस होगा, आपने जाना है अपने सेटिंग वाले ऑप्शन में। सेटिंग वाले ऑप्शन में यहाँ पे चले गए। यहाँ पे जाने के बाद आपने एक यहाँ पे डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो कुल मिला के आपने डिस्प्ले वाले ही ऑप्शन में जाना है, ठीक है। कोई सा भी डिवाइस रहेगा, डिस्प्ले वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है, कोई सा भी ब्रांड का होगा। तो सिंपली अपने डिस्प्ले वाले ऑप्शन में यहाँ पे जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आपको बहुत सारी सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगी आपके डिस्प्ले वाले ऑप्शन में। तो अब आप यहाँ ध्यान से देखना, आप स्किप मत करना। आप बोलेंगे कि मैं डार्क मोड के बारे में बता रहा हूँ, हम डार्क मोड लगाएंगे, जैसे डार्क मोड हो गया तो आप बोलेंगे कि अब लाइट मोड, ये तो हमें पता है, लेकिन नहीं भाई, ध्यान से देखना भी। यहाँ पे आप जो है डार्क मोड को, डार्क मोड जो आपको, इसको आप अच्छे से यूज़ नहीं कर पाते हैं, ये जो ऑप्शन है ना, इसको आप अच्छे से यूज़ नहीं कर पाते हैं, तो इसको आपने यूज़ कैसे करना है। यहाँ पे आप डार्क मोड सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे जाने के बाद आपको टर्न एज शेड्यूल का ऑप्शन मिलता है ना, शेड्यूल्ड, इसको हम ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद सनसेट टू सनराइज आपने यहाँ पे से सेट कर देना है, समझे। सनसेट टू सनराइज मतलब कि जब सनसेट हो जाएगा तो आपका डिवाइस में ऑटोमेटिकली जो है डार्क मोड एक्टिवेट हो जाएगा। आपको बार-बार डार्क मोड एक्टिवेट करने की ज़रूरत नहीं है। मतलब कि अंधेरा होगा ना शाम के टाइम, तो आपके डिवाइस में ऑटोमेटिकली जो है डार्क मोड एक्टिवेट हो जाएगा। जैसे ही सुबह होगी तो आपका डीएक्टिवेट हो जाएगा डार्क मोड, आपकी स्क्रीन जो है लाइट मोड में आ जाएगी। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे अभी मैंने इसे सेट कर दिया है। इससे क्या होगा, आपका एक तो टाइम भी बचेगा और आपका डिवाइस ऑटोमेटिकली जो है काम करेगा आपके शेड्यूल के हिसाब से। मतलब कि शाम होगी, आप फ़ोन निकालेंगे, आपका मोड डार्क मोड में चला गया है। सुबह उठेंगे, ड्यूटी गए, स्कूल गए, कहीं भी गए, ऑफिस गए, तो आप चेक करेंगे कि हाँ आपका डिवाइस तो लाइट मोड में यहाँ पे आ गया है, तो आप ईजिली जो है अपने फ़ोन को यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। इससे आपकी बैटरी जो है बचेगी भाई साहब। डार्क मोड जब एक्टिवेट होता है तो आपकी बैटरी बहुत ज़्यादा कम यूज़ होती है, ठीक है। तो ये हमारा पहली सेटिंग जो कि मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता था, समझ गए ना। उसके बाद नेक्स्ट सेटिंग, नेक्स्ट सेटिंग क्या है, अडेप्टिव ब्राइटनेस। जो दोस्तों बहुत सारे लोग जो है इसको ऑफ रखते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि कई बार क्या होता है, आपकी लाइट यहाँ पे कम है, आप बाहर धूप में गए तो आपको कुछ भी दिखाई नहीं देगा कि भाई आपके डिवाइस में तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन अडेप्टिव ब्राइटनेस को जब आप ऑन करेंगे ना, उसके बाद आप धूप में जाएंगे तो ऑटोमेटिक स्क्रीन जो है ब्राइट हो जाएगी, कमरे के अंदर आएंगे तो ऑटोमेटिक स्क्रीन जो है वो लाइट जो है स्क्रीन की वो कम हो जाएगी। मतलब कि आपके सिस्टम के हिसाब से, मतलब बाहर की लाइट के हिसाब से आपकी फ़ोन का जो डिस्प्ले है वो ग्लो होगा और जिसकी ब्राइटनेस है वो कम होगी अपने आप ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो इस सेटिंग को आपने यहाँ से ऑन रखना है, ठीक है। कई बार होता है आपकी ज़्यादा रहती है तो आपके रूम में भी आपकी आंखों में स्ट्रेस पड़ता है, तो आपने इस ऑप्शन को जो है ऑटोमेटिकली ही रखना है। अडेप्टिव ब्राइटनेस आपने यहाँ पे ऑन ही रखना है, ताकि आपकी आंखों को कोई जो है बुरा असर ना पड़े आपकी आंखों में, ठीक है। ये थी हमारी सेकंड सेटिंग। अब चलते हैं थर्ड सेटिंग की ओर। सो दोस्तों, यहीं पे आपको एक और सेटिंग देखने को मिलेगी, वो कहाँ पे नीचे को स्क्रॉल करेंगे ना आपको, तो यहाँ पे आपको थर्ड नंबर की setting screen time out. Screen time out यहाँ पे कहीं ने पंद्रह पाँच मिनट रखा होता है, कहीं ने दो मिनट, कहीं ने दस मिनट। तो आप ये गलती कर देते हैं, क्यों? क्योंकि आपकी फ़ोन की स्क्रीन जो है वो मतलब आप फ़ोन यूज़ करके रखते हैं ना कई बार, तो आपकी पूरी स्क्रीन पाँच मिनट तक ऑन रहती है, लेकिन आपने सबसे कम टाइमिंग यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। ये कंपनी ने ऑप्शन ऐसे नहीं दिया है, ठीक है। आप वन फिफ्टीन सेकेंड करेंगे, फिफ्टीन सेकेंड करने के बाद इसका क्या फ़ायदा होगा, फिफ्टीन सेकेंड के बाद आपकी जो स्क्रीन है ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगी, जो है आपकी लाइट ऑफ हो जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो पंद्रह सेकंड अभी जैसे ही होंगे तो मेरी स्क्रीन जो है ऑफ हो गई, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इससे जब मान लो कि आप एक घंटा फ़ोन यूज़ करते हैं तो एक घंटे में अगर आप कई बार फ़ोन रखते हैं तो कई बार आपकी जो है बैटरी डाउन हो जाती है, लेकिन पंद्रह सेकंड रखेंगे तो आपकी आधे घंटे की बचत होगी और आपकी बैटरी बहुत ज़्यादा चलेगी। तो मैं अभी यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ तो मैं इसे थोड़ा टू मिनट यहाँ पे कर देता हूँ ताकि आपको कोई परेशानी ना हो, ठीक है। तो आप इसे सबसे कम रखेंगे यहाँ पे, ठीक है। फिफ्टीन सेकंड तक आपने रखनी है लाइट अपनी, ठीक है, समझ गए। अब चलते हैं लास्ट एंड फाइनल सेटिंग की ओर, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आपका जानना भी बहुत ज़रूरी है, ज़रूर देखना इसको, ठीक है। दोस्तों जो लास्ट फाइनल सेटिंग है ना वो क्या है, वो आपको आपके डिवाइस में नहीं मिलेगी, कुछ डिवाइस में मिलेगी, कुछ डिवाइस में नहीं मिलेगी। तो इसको आपने कैसे लेके आना है, इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन का सहारा लेना पड़ेगा। तो वो एप्लीकेशन आप मे, मेरे, मेरे लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल आप उस एप्लीकेशन को देखिए कि उसका काम क्या है, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन को मैं यहाँ पे ऑन करूँगा, ठीक है, फिर नेक्स्ट करूँगा यहाँ पे। फिर जब यहाँ पे आएगा वर्किंग मोड, जैसे कि आप यहाँ से वर्किंग मोड, तो यहाँ पे आया my device is not rooted, my device is rooted, I am not sure. अगर आपका डिवाइस रूट, रूट किया हुआ है, ठीक है, तो आप माई डिवाइस इज रूटेड पे क्लिक करेंगे। अगर आपका डिवाइस रूट नहीं है तो आप माई डिवाइस नॉट रूटेड पे करेंगे, ठीक है। तो मेरा डिवाइस यहाँ पे रूटेड नहीं है तो मैं इसे नेक्स्ट करूँगा, ठीक है। फिर ग्रांट परमिशन यहाँ पे मांगा जाएगा, फिर यहाँ पे आपने परमिशन दे देनी है इस एप्लीकेशन को, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मैं परमिशन यहाँ पे दे रहा हूँ। फिर बैक आएंगे, फिर यहाँ पे फिनिश करेंगे, फिर इस तरह का पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब क्या करना है, आपको यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन दिखता है ना, यहाँ पे, यहाँ पे क्लिक करना है, सेटिंग वाले ऑप्शन में यहाँ पे जाना है, फिर स्मार्ट हाइबरनेशन आपने इसे यहाँ से ऑन कर देना है, जैसे कि मेरा यहाँ पे ऑन है, आपने इसे ऑन कर देना है। उसके बाद आपका काम खत्म, आपने बैक आना है इस एप्लीकेशन में, आप, आप फिर आपने यूज़ नहीं करनी है। इसका काम क्या है एप्लीकेशन का, मतलब बैकग्राउंड में जितने भी एप्लीकेशंस रन रहती हैं, जितने भी प्रोसेस रन रहते हैं, वो इनको जो है बंद कर देती है ये एप्लीकेशन। इससे क्या होता है, आपकी बैटरी जो है बहुत ज़्यादा चलती है और आपका डिवाइस हैंग भी नहीं होता है, बिल्कुल सॉफ्टली आप स्मूथली अपना डिवाइस को यूज़ कर पाएंगे और काफ़ी ज़्यादा फास्ट आपका डिवाइस यहाँ पे हो जाएगा। तो ये थी कुछ सेटिंग्स जो मैं आपको बताना चाहता था। मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो बाय बाय, टेक।